नमस्कार, आप देख रहे हैं The Bihar Top. मैं हूं आदेशपुरी। बीपीएससी अड़सठवीं का आंसर की आयोग के द्वारा जारी कर दिया गया। 28 फरवरी तक इस पर आपको अगर कोई आपत्ति है तो आयोग में भेज सकते हैं। इसके साथ साथ छात्रों के सहूलियत के लिए जो CUT-OFF का गेस होता है, जो आम लोग करते हैं, शिक्षक करते हैं या छात्रों के बीच किया जाता है CUT-OFF को लेकर, उसको लेकर आयोग ने एक सहूलियत दी कि आप अपना CUT-OFF जो है वो दर्ज करें आयोग के एक लिंक पे और खुद मूल्यांकन करें कि CUT-OFF कितना जा सकता है। सबसे पहले आपको बता दें कि जब ये फैसिलिटी आयोग के द्वारा दी गई उस समय तक आंसर की जारी नहीं हुआ था। बहुत सारे लोग बोले, हमने भी बोला कि बिना आंसर की के CUT-OFF कैसे हो सकता है, कैसे ये आयोग किया ये। लेकिन कुछ लोगों ने बताया, कुछ हमारे सोर्स सोर्स ने बताया कि आयोग के द्वारा ये प्रयास जो है ये एक आईना दिखाने के लिए था कि बिना आंसर की के आप लोग खुद कैसे CUT-OFF CUT-OFF खेल रहे हैं। जब आंसर की आया नहीं तो कैसे सोशल मीडिया पर विभिन्न शिक्षकों के द्वारा, हमारे द्वारा भी बहुत ज़्यादा चलाया गया कि इतना CUT-OFF जाएगा, इतना CUT-OFF जाएगा। तो ये एक तर्क था। हालांकि आयोग ने इसे नहीं बताया है, लेकिन जो जानकार हैं उनका कहना है कि आयोग ने एक तरह से आईना दिखाया कि आपको जब आंसर की पता नहीं है, आपके पास उतना रिव्यू नहीं आया उतने हज़ार संख्या में, तो आप कैसे CUT-OFF के बारे में बात कर सकते हैं। अभी ताज़ा आप देख लें, आपके स्क्रीन पे आ रहा होगा कि अभी जो आयोग ने जो एग्जिट पोल एक तरह से कराया था CUT-OFF को लेकर, और फिर जब आंसर की आया तो उसके बाद उसमें कहा गया कि आप फिर से एक बार जाकर तब्दीली कर सकते हैं, क्योंकि आंसर की के बाद आपने अपने प्रश्नों को मिलाया होगा और आयोग के आंसर की से एग्जैक्ट आपका मार्क्स पता चला होगा, उसके बाद आप अपना दर्ज करें। और आपको बता दें कि अभी तक 9 बज रहा है, 14,401 कैंडिडेट ने अपना दर्ज कराया है इस पर, और CUT-OFF जो है वो 101 जा रहा है। आप समझिए कि कितना ज़्यादा CUT-OFF है। जबकि आपको बता दें कि आंसर की जारी होने के बाद फिर से एडिट करके फिर से डालने का ऑप्शन भी आयोग के द्वारा दिया गया है। तो हम ये मान के चल रहे हैं कि मैक्सिमम Student ने आंसर की से मिलाने के बाद अपना अंक जो है इसमें डाला होगा और उसके बाद 101 CUT-OFF जा रहा है।
मैंने भी आपको बताया था कि मेरा जो अनुमान मुझे लगा था कि 90 के आसपास जाना चाहिए। बहुत सारे शिक्षकों ने कहा कि पचासी से लेकर पंचानवे के बीच में जाएगा। कुछ लोगों ने कहा कि सौ नहीं पार करेगा। लेकिन आप देख ले कि ये सबसे बड़ा अभी तक सैंपल है। इतना बड़ा सैंपल किसी भी कोचिंग संस्थान या शिक्षक या व्यक्ति के पास नहीं हो सकता है। साढ़े चौदह हजार सैंपल है ये, और उसमें CUT-OFF 101 जा रहा है। कारण क्या है? अगर हम आयोग के अध्यक्ष अतुल प्रसाद जी के ट्वीट को देखें तो उन्होंने कहा है कि जो पुल फैक्टर जो है वो अप और डाउन दोनों इसमें है। इस बार सबसे पहले देख लें हम कि CUT-OFF कम जाने का लोग क्यों बात कर रहा है। सबसे पहले लोग कहता था कि पहले भी बीपीएससी का CUT-OFF 100 के आसपास रहता था, निगेटिव नहीं होता था, तुक्केबाजी होता था तब जाता था, क्वेश्चन आसान होता था। इस बार क्वेश्चन भी टफ है, निगेटिव फैक्टर है, तो CUT-OFF तो 100 से नीचे रहेगा, 90 रहेगा, 85 रहेगा, इस तरह की बातें की जा रही हैं। लेकिन साथ साथ हमें यह भी देखना होगा कि इस बार सीट कितना है। सीट अभी बहुत कम है, 324 मात्र सीट है। आप 10 गुना ज़्यादा रिजल्ट देखें तो लगभग 3500 के आसपास मेंस के लिए रिजल्ट आएगा। अगर इसमें हम जनरल कैटेगरी की बात करें, ये जनरल कैटेगरी के मार्क्स हैं 101, और ये जनरल पर ही लगभग डिसाइड होता है। जो भी लोग गेस करते हैं, जो भी लोग CUT-OFF बताते हैं, वो जनरल कैटेगरी का ही बताते हैं। तो जनरल कैटेगरी में कितना बहाली मेंस में कॉल किया जाएगा? लगभग 40% को कॉल किया जाएगा। 50% रिजर्वेशन है, दस, दस परसेंट ई डब्ल्यू एस है। लगभग 1300 के आसपास कैंडिडेट बुलाए जाएंगे मेंस के लिए। एग्जाम कितना दिए? लगभग 3 लाख के आसपास लोग एग्जाम में बैठे हुए हैं। पिछली बार सड़सठवीं में 3,20,000 लोग बैठा, तो CUT-OFF 113 चला गया जनरल का। तो आप सोचें कि मात्र 1300 लड़कों को जनरल कैटेगरी में लेना है, 3 लाख कैंडिडेट एग्जाम दिए हुए हैं, तो कैसे मान लिया जाए कि CUT-OFF जो है 90 के आसपास रहेगा। यह भी हो सकता है कि होते हैं ऐसे लड़के, लगभग डेढ़ दो हज़ार ऐसे लड़के होते हैं जो कि बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं। तो इस आधार पर यह CUT-OFF देखा जाए तो बढ़ने की भी संभावना बन रही है, क्योंकि सीटों की संख्या बहुत ज़्यादा कम है और तैयारी करने वाले कैंडिडेट जो हैं वो काफ़ी हैं। काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस बीपीएससी में लोग दे रहे हैं। रिजल्ट भी आप देखा कीजिए कि आईआईटी के Student निकालते हैं। 113 CUT-OFF होने के बाद जो है आप समझ सकते हैं कि 113 CUT-OFF के ऊपर कितने लड़के थे।
एक एक नंबर पर अब बता दें आपको हम कि सड़सठवीं तक तो एक एक नंबर पर Student थे, इसमें तो अब निगेटिव है तो point five, point two five, point five, point seven five पर भी इस पर CUT-OFF में कितने छात्र होंगे। तो दोनों फैक्टर है इसमें। अब रिजल्ट आने के बाद ही पता चलेगा कि क्या CUT-OFF रहता है, लेकिन ये सैंपल देखने के बाद जो है, जो कि अभी तक का सबसे बड़ा सैंपल है CUT-OFF को लेकर, इससे पहले कोई भी प्लेटफॉर्म नहीं था जहां पर इतने छात्र अपनी उपस्थिति दर्ज कराएं और बताएं कि हमने कितना मार्क्स पीटी में प्राप्त किया है। कोई इससे पहले प्लेटफॉर्म नहीं था। तो 101 CUT-OFF जा रहा है 14,401 कैंडिडेट के रिव्यू के अनुसार। तो मूल्यांकन करें, अपना आत्ममूल्यांकन करें और इसी के आधार पर आगे की तैयारी करें। अगर आप इसके आसपास हैं, हम ये नहीं कह रहे हैं कि यही CUT-OFF होगा, क्योंकि अभी भी बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो कि गलत अपना ये दर्ज कराए होंगे उसमें या सुधारे नहीं होंगे, लेकिन ये एक साफ हो रहा है कि बीपीएससी अड़सठवीं का CUT-OFF जो है वो 100 के आसपास होने जा रहा है। तो इसी आधार पर आप मेंस में लगे या फिर उनहत्तरवीं पीटी की तैयारी में लगे, ताकि जो परिवर्तन हुए हैं बीपीएससी के प्रश्नों में, पूछने के तरीकों में, उसको आप कंपीट कर सके, अच्छा प्रदर्शन कर सके। तो आत्ममूल्यांकन और आत्मनिरीक्षण जरूर करें। बीपीएससी का CUT-OFF जो है इस सैंपल को देखने के आधार पर अब कहा जा सकता है कि अड़सठवीं का CUT-OFF 100 से नीचे रहने की संभावनाएं कम बन रही है। तो शुभकामनाएं हैं आपको। अगर आपका अच्छा पीटी गया तो मेंस के लिए, नहीं अच्छा गया तो उनहत्तरवीं के लिए अच्छे से तैयारी करें और सफलता प्राप्त करें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जो भी अपडेट होगा हम आपको देते रहेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।